Hello everyone, welcome to my channel IPO tech. जैसा आप सभी जानते हो कि अपने इस चैनल पर हम अर्निंग से रिलेटेड वीडियो लेकर के आते रहते हैं। तो आज जो हमने वीडियो बनाया है वो आईपीओ से रिलेटेड है। हम ऐसी वीडियो लेकर के आते रहते हैं जो आपको शॉर्ट टर्म में काफ़ी अच्छा इनकम दे सके। तो आज जो आईपीओ के डिस्कशन हम करने वाले हैं, जो इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं वो है AMI organics IPO. कल के वीडियो में हमने विजय डायग्नोस्टिक के, के आईपीओ के बारे में जरूरी इन्फॉर्मेशन दिया था, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा, आप चाहे तो वहां से जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए आईपीओ के ओपनिंग डेट, क्लोजिंग डेट वगैरह हम लोग इंफॉर्मेशन इसका लेते हैं। IPO AMI organics IPO का जो ओपनिंग डेट है वो सितंबर 1 से शुरू हो रहा है, सितंबर 3 को समाप्त हो रहा है, यानी आपके पास 3 दिन का समय है। विजय डायग्नोस्टिक का भी यही टाइम पीरियड है। इशू टाइप की बात करें तो ये बुक बिल्ड इशू है, ये फिक्स्ड इशू नहीं है, फिक्स्ड प्राइस इसका नहीं है। फेस वैल्यू जो है टेन, टेन पर इक्विटी शेयर है। आईपीओ प्राइस अभी ब्लैंक रखा गया है, मार्केट लॉट नहीं दिया गया है, अब ये भी ब्लैंक है। मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी भी नहीं है। लिस्टिंग जो होनी है बीएसई और एनएसई पर होनी है। इशू साइज की बात करें तो इशू साइज भी ब्लैंक है, अभी इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आया हुआ। जैसे ही इंफॉर्मेशन आता है हम सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ जरूर शेयर करेंगे। फ्रेश इशू की बात करें तो यहाँ 10 पर इक्विटी शेयर है, यहाँ पे देख सकते हैं, और एग्रीगेटिंग यानी लगभग जो है 200 करोड़ है। अब यहाँ पर ऑफर फॉर सेल पर आ जाए तो ऑफर फॉर सेल जो है वो है साठ लाख उनसठ हजार छह सौ, ये इसका ऑफर फॉर सेल है। चलिए कुछ और इंफॉर्मेशन लेते हैं। जैसा अभी आपको हमने बताया कि आईपीओ का ओपनिंग डेट सितंबर 1 है, समाप्त जो हो रहा है सो 3 सितंबर को हो रहा है। बेसिस ऑफ अलॉटमेंट जो होना है वो सितंबर 8 2021 से होगा। इनिशियन ऑफ रिफंड, जैसा आप सभी जानते हो कि आईपीओ जो है सबको नहीं मिलता है, ये इसे दूसरे शब्दों में आप कह सको तो ये एक तरह का लॉटरी है। अगर ये मिल गया तब तो ठीक है, नहीं मिला तो वो पैसा वापस होना शुरू हो जाता है। तो वो पैसा जो वापस शुरू होगा वो सितंबर 9 से होगा। आ, हो सकता है आपको सितंबर 9 को न मिल करके 2-3 दिन का और समय ले, लेकिन पैसा एकदम आपके अकाउंट में वापस आ जाएगा। अब देखिए credit of share to demat account, यानी डीमैट अकाउंट में क्रेडिट कब से होना शुरू होगा तो वो सितंबर 13 2021, और आईपीओ का जो लिस्टिंग डेट है वो सितंबर 14 2021 का है। अब यहाँ कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटस हम लोग देख लेते हैं। कंपनी का जो 31 मार्च 19 का जो फाइनेंशियल स्टेटस है उसके अनुसार यहाँ पे देख सकते हैं इक्कीस इकतीस दशमलव पाँच दो यानी दो हज़ार एक सौ इकतीस दशमलव पाँच दो मिलियंस में है।
दो हज़ार तीन सौ अठारह दशमलव नौ दो और चार हज़ार एक सौ बत्तीस दशमलव छः आठ। अब टोटल रेवेन्यू की बात करें तो इकतीस मार्च उन्नीस को दो हज़ार तीन सौ अट्ठासी दशमलव नौ छः, दो हज़ार चार सौ चौबीस दशमलव आठ छः और तीन हज़ार चार सौ उन्नीस दशमलव आठ आठ है। अब प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट यहाँ देख सकते हैं कि 31 मार्च 19 को इनकी प्रॉफिट दो सौ बत्तीस दशमलव नौ पाँच थी। 31 मार्च 20 को ये प्रॉफिट बढ़कर के दो सौ चौहत्तर दशमलव सात हो गया और प्रॉफिट जो है 31 मार्च 21 को पाँच सौ उनचालीस दशमलव नौ नौ हो गया। तो देख सकते हैं कि इनका प्रॉफिट जो है सो लगातार बढ़ रहा है। अब बात करते हैं AMI organic IPO के ग्रे मार्केट का, जिसका 27 अगस्त 2021 यानी कि आज के डेट का ग्रे मार्केट प्रीमियम जो है वो साठ रुपए यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये साठ रुपए यहाँ पे दिखा रहा है। तो फ्रेंड्स AMI organic IPO के लिए जो भी इंफॉर्मेशन था वो आपके साथ शेयर किया गया। जैसे ही कुछ और भी अपडेट होता है उसे लेकर के हम आपके पास जरूर आएंगे। तो उम्मीद है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नए आए हो तो उसे सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching this video.